Hello students, welcome to UPCISS Tally Prime series का लेक्चर नंबर 11 है। तो हमने पिछले वीडियो में एक कंपनी क्रिएट की थी और हमने आपको बताया था कि tally prime में कंपनी जो है वो कैसे क्रिएट करते हैं और अगर क्रिएट करने के बाद उसमें कोई अल्टरेशन करनी है यानी एडिटिंग करनी है तो कैसे करेंगे और कंपनी को ओपन करना एंड शट करना यानी कंपनी बंद करना। तो कंपनी से रिलेटेड हमने काफ़ी सारी चीज़ें पिछले वीडियो में कवर की थी और हमने वहाँ पर बताया था फाइनेंशियल ईयर क्या होता है और फाइनली एक कंपनी हमने जो है क्रिएट की थी जो यहाँ पर आप देख सकते हैं डेमो नाम की कंपनी है जो कि ओपन है, जिसमें अभी कोई भी एंट्री नहीं है। ठीक है, तो इसका पीरियड क्या है देखिए फर्स्ट अप्रैल से इकतीस मार्च तक है और आज की डेट क्या है एक अप्रैल है। तो हमने बताया था पिछले वीडियो में कि हमने करंट डेट वहाँ पर फर्स्ट अप्रैल सेट की थी, इस वजह से यहाँ पर करंट डेट जो है ये फर्स्ट अप्रैल दिखा रहा है। क्लियर है? तो ये सारी चीज़ें हमने पिछले वीडियो में कवर कर ली है, तो अगर आपने नहीं देखा है तो पहले आप उस वीडियो को देखें, फिर उसके बाद यहाँ पर इस वीडियो से कंटिन्यू करें। तो आज हम इस वीडियो में आगे की यहाँ पर जो एंट्री हमारी है, जो हमने एक्सरसाइज टू दी थी आप लोगों को, यहाँ पर इन सभी एंट्री को हम आज प्रैक्टिकली यहाँ पर tally prime सॉफ्टवेयर में इनको करेंगे और यहाँ पर हम देखेंगे कि tally prime में लेजर वगैरह कैसे क्रिएट किए जाते हैं और एक एंट्री को कैसे पास किया जाता है, फिर उसके बाद रिपोर्ट कैसे जनरेट होती है। तो ये सारी चीज़ें आज हम इस वीडियो में देखेंगे। तो चलिए यहाँ पर स्टार्ट करते हैं। तो यहाँ पर देखिए सबसे पहला क्वेश्चन क्या है। तो यहाँ पर सबसे पहले क्वेश्चन में मिस्टर वर्मा ने जो है बिजनेस स्टार्ट किया था, तो इसकी एंट्री हमें tally prime में करनी है। ठीक है, तो tally prime में एंट्री कैसे हम करते हैं, तो देखिए यहाँ पर अभी आपके सामने जो दिख रहा है ये गेटवे ऑफ टैली का व्यू है। ठीक है, ये इसका मेन इंटरफेस है, यानी कि हम कह सकते हैं सबसे इंपॉर्टेंट इंटरफेस, जहाँ पर हमें गेटवे ऑफ टैली में सारे ऑप्शन यहाँ पर मिल जाते हैं। ठीक है, अब किस ऑप्शन का क्या मतलब है वो तो हम जैसे जैसे इनका यूज़ होता रहेगा वैसे वैसे इनको एक एक करके हम देखते रहेंगे। ठीक है, फिलहाल अभी एंट्री करने के लिए तो यहाँ पर tally prime में गेटवे ऑफ टैली में हमें मिलता है ट्रांजेक्शन नाम की एक कैटेगरी, जिसमें हमें वाउचर एंड डे बुक ये दो ऑप्शन मिलते हैं। तो यहाँ पर एंट्री करने के लिए हमें जाना है वाउचर में। कहाँ जाना है? वाउचर में जाना है। देखिए वापस आते हैं, यहाँ पर हमें वाउचर में जाना है और इसकी शॉर्टकट की क्या है, शॉर्ट की भी है। देखिए शॉर्ट की क्या है, तो यहाँ पर हर चीज़ की शॉर्ट की दी गई है। इसमें आप देख सकते हैं जो कैरेक्टर का यहाँ पर थोड़ा सा कलर चेंज है। ठीक है, जैसे क्रिएट में सी है और अल्टर में ए है, चार्ट ऑफ अकाउंट में एच है, इसी तरह से वाउचर में है वी। ठीक है, वाउचर में क्या है देखिए वी है। ठीक है, तो यहाँ पर हम जा करके एंटर कर दें या माउस से क्लिक कर दें या शॉर्टकट की वी प्रेस कर दें तब भी ओपन हो जाएगा। ठीक है, यहाँ पर सिर्फ वी प्रेस करना है। ठीक है, और किसी के साथ कंट्रोल या अल्टर के साथ नहीं। तो फिलहाल यहाँ पर हम वाउचर में एंटर करते हैं और आप देखेंगे कि हमारे सामने यहाँ पर इस तरह से वाउचर जो है ओपन हो गया, जहाँ पर हमें सबसे पहले वाउचर सेट करना है, यानी हम कौन से वाउचर पर एंट्री करेंगे, हमारा कंट्रा वाउचर है, रिसिप्ट वाउचर है, कौन सा है। सबसे पहले वाउचर सेट करते हैं, नंबर एक पे ध्यान रखना। फिर उसके बाद हम देखते हैं कि डेबिट क्या है, क्रेडिट क्या है, लेजर किसका बनना है। ठीक है, स्टेप बाय स्टेप सारी चीज़ें। तो यहाँ पर सबसे पहले तो आपको एक चीज़ बता दें कि अगर आपके सामने यहाँ पर डेबिट और क्रेडिट इस तरह का ऑप्शन नहीं आ रहा है, यानी कि इस तरह से इंटरफेस नहीं आ रहा, कुछ और आ रहा है, अकाउंट लिखा है ऐसा करके, तो उसके लिए आपको यहाँ पर क्या करना है, वैसे तो हम सारी चीज़ें एक एक करके क्लियर करेंगे, लेकिन अभी बेसिक पढ़ रहे हैं। ठीक है, इसलिए यहाँ पर हमें क्या करना है, F12 की प्रेस करनी है। यहाँ पर आप नीचे देख सकते हैं कॉन्फ़िगरेशन, ठीक है। अब ये कॉन्फ़िगरेशन क्या होता है इसके बारे में हमने थोड़ा सा तो देखा था जब हमने कंपनी क्रिएट की थी, लेकिन यहाँ पर कॉन्फ़िगरेशन पे हम क्लिक करेंगे तो अलग तरीके के ऑप्शन आएंगे, ठीक है, ध्यान रखना। तो हमें यहाँ पर क्या करना है, हमें यहाँ पर F12 की प्रेस करनी है और इसमें से हमें यहाँ पर यूज़ क्रेडिट एंड डेबिट इस ऑप्शन को जो है यस कर लेना है, ठीक है। यूज़ डेबिट एंड क्रेडिट इसको क्या करना है, यस कर लेना है। और इस अगर ये यस है तो ठीक है, अगर नहीं है तो यस करने के बाद इसको हम एक्सेप्ट कर लेंगे कंट्रोल ए से। फिर उसके बाद यहाँ पर आपको एक ऑप्शन मिलेगा चेंज मोड का, ठीक है। तो यहाँ पर आपको चेंज मोड में क्लिक करना है और इसकी शॉर्टकट की है कंट्रोल के साथ में एच, ठीक है, कंट्रोल के साथ में एच। पता कैसे चला कंट्रोल कंट्रोल के साथ में एच है, तो यहाँ पर आप देख सकते हैं कि एच के नीचे यहाँ पर डबल अंडरलाइन है। ध्यान से देखेंगे तो इसके नीचे डबल अंडरलाइन है, तो जिसके नीचे डबल अंडरलाइन होती है इसका मतलब उसको हमें कंट्रोल के साथ में प्रेस करना है, ठीक है। और कुछ चीज़ें आप देखेंगे जिनके नीचे सिंगल अंडरलाइन होती है, जैसे यहाँ पर कंपनी है, डेटा है, एक्सचेंज है, तो इनके नीचे यहाँ पर आप देखेंगे सिंगल अंडरलाइन है, जेड के नीचे, वाई के नीचे। तो सिंगल अंडरलाइन का मतलब है कि उसको आप जो है अल्ट बटन के साथ में प्रेस करेंगे, अल्ट ए एल टी के साथ, ठीक है, क्लियर है। तो सिंगल अंडरलाइन यानी कि अल्ट के साथ में वो होगी और डबल अंडरलाइन यानी कंट्रोल के साथ में होगी। और अगर अंडरलाइन नहीं है इसका मतलब वो की आपको डायरेक्ट प्रेस करनी है, जैसे F two, F three, F four ये फंक्शन की हैं, क्लियर है। चलिए, तो फिलहाल यहाँ पर हमें चेंज मोड में जाना है और चेंज मोड में हमें डबल एंट्री सेलेक्ट कर लेना है। देखिए अगर सिंगल एंट्री होगा तो सिंगल एंट्री में कुछ इस तरीके से अकाउंट एंड पर्टिकुलर ये चीज़ आती है, इसके बारे में भी हम बात करेंगे। फिलहाल अभी यहाँ पर चेंज मोड में जाके हमें डबल एंट्री मोड जो है वो सेलेक्ट करना है और आपके सामने कुछ इस तरह का व्यू देखने को मिलेगा, ठीक है। इसमें भी टू टाइम डेबिट आ गया, उससे कोई मतलब नहीं है। तो यहाँ पर एंट्री कैसे करते हैं, तो जैसा कि हमने बताया सबसे पहले इसमें हम वाउचर सेट करते हैं। तो हमारा वाउचर कौन सा है, पहली एंट्री में वाउचर हमारा है रिसिप्ट, और रिसिप्ट की शॉर्टकट क्या होती है तो हमने आपको बताया था, नोट्स में हमने दिखा दिया था कि किसकी क्या शॉर्ट की होती है। फिर भी अगर भूल गए हैं तो यहाँ पर आप साइड में देख सकते हैं वाउचर्स की लिस्ट दी गई है, प्लस उनकी शॉर्टकट की भी जो है वो दी गई है। यहाँ पर रिसिप्ट की शॉर्टकट की क्या है, एफ सिक्स। यहाँ पर हमें कीबोर्ड से एफ सिक्स फंक्शन की प्रेस करनी है या फिर हम डायरेक्टली यहाँ पर क्लिक भी कर सकते हैं, दोनों तरीके हैं, ठीक है। तो फिलहाल यहाँ पर हम एफ सिक्स बटन जो है वो प्रेस करते हैं। तो एफ सिक्स हमने प्रेस किया, आप देख सकते हैं यहाँ पर ये रिसिप्ट वाउचर लग चुका है, ठीक है। यहाँ पर लिख के आ रहा है रिसिप्ट वाउचर। अब यहाँ पर एंट्री हमें करनी है, ठीक है। तो रिसिप्ट वाउचर में जैसा कि आपको पता है कि क्रेडिट पहले होता है, तो यहाँ पर आप देखेंगे क्रेडिट जो है वो पहले पूछ रहा है, फिर उसके बाद डेबिट है, ठीक है। तो यहाँ पर अभी आपको पता है कि एक बिल्कुल न्यू फ्रेश कंपनी है, इसलिए इसमें कोई भी लेजर जो है वो पहले से नहीं बना है, सिर्फ कैश का लेजर पहले से बना होता है और प्रॉफिट एंड लॉस का, ठीक है, जो कि रिसिप्ट वाउचर में क्रेडिट में कैश हो नहीं सकता, इसलिए यहाँ पर आपके जो लिस्ट ऑफ लेजर अकाउंट है इसमें कोई भी वाउचर शो नहीं हो रहा है, जबकि कैश का लेजर प्री डिफाइंड शो होना चाहिए। शो क्यों नहीं हो रहा है, क्योंकि हमने आपको बताया था कि रिसिप्ट वाउचर में क्रेडिट में कैश नहीं हो सकता। क्यों नहीं हो सकता? क्योंकि रिसिप्ट का मतलब क्या होता है कि पैसा रिसीव हो रहा है, पैसा बिजनेस के पास आ रहा है, किसी भी तरीके से आ रहा हो, लेकिन पैसा कुल मिला के आ रहा है। तो आएगा अगर पैसा तो पैसा डेबिट होगा कि नहीं होगा, कैश डेबिट होगा अगर आएगा, क्रेडिट हो ही नहीं सकता। और अगर कैश क्रेडिट है इसका मतलब कि वो पेमेंट हो रहा है, ठीक है। तो इसलिए क्या है कि रिसिप्ट वाउचर में आपको क्रेडिट में कैश नहीं मिलेगा, ठीक है, क्लियर है। अभी देखिए यहाँ पर हम पेमेंट लगा दें अगर, तो पेमेंट लगा दें तो पेमेंट में डेबिट में कैश नहीं मिलेगा। देखिए डेबिट पहले आ गया तो डेबिट में कैश यहाँ पर नहीं दिख रहा है, क्लियर है। चलिए फिलहाल यहाँ पर वापस रिसिप्ट वाउचर लगाते हैं और क्रेडिट में हमारा क्या है, क्रेडिट में देखिए क्या है, यहाँ पर मिस्टर वर्मा है, ठीक है। अब डेबिट क्रेडिट निकालना तो हमने क्वेश्चन से बता दिया था, बस एंट्री करनी है, ठीक है। हम बहुत ज़्यादा बार बार इसको आपको नहीं बताएंगे क्योंकि कई बार इसको कंप्लीट करवा चुके हैं, डेबिट क्रेडिट कैसे निकाला जाता है, ठीक है। चलिए तो यहाँ पर क्रेडिट में हमारा क्या हो जाएगा, मिस्टर वर्मा। तो डायरेक्टली यहाँ पर क्रेडिट में हम मिस्टर वर्मा इस तरह से नहीं लिख सकते, देखिए एरर आ रही है, ठीक है। हमें क्या करना है, मिस्टर वर्मा जो है ये पहली बार आ रहा है, जाहिर सी बात है बिजनेस पहली बार स्टार्ट हो रहा है, तो यहाँ पर इनका लेजर बनेगा, ठीक है। तो लेजर क्रेडिट में यहाँ पर देखिए ऊपर ऑप्शन आ रहा है क्रिएट का, यहाँ पर लिस्ट जो है आपके सामने दिख रही है, list of ledger account and एक क्रिएट का ऑप्शन है, ठीक है। तो यहाँ पर हमें क्या करना है, क्रिएट कर लेना है, क्लियर है। तो यहाँ पे हम क्रिएट के ऊपर क्लिक कर देंगे और एक लेजर यहाँ पर हम बना लेंगे। तो लेजर बनाने की प्रोसेस बिल्कुल सिंपल है। यहाँ पर लेजर क्रिएशन आप देखेंगे, लेजर क्रिएशन सेकेंडरी, यानी कि जो लेजर हमारा है वो यहाँ से बनेगा, क्लियर है। तो सबसे पहले यहाँ पर नेम, तो यहाँ पर हम नेम में जो है मिस्टर वर्मा या जो भी नेम है वो यहाँ पर हम डालेंगे, जिसका भी लेजर बनाना है, मिस्टर वर्मा का बनाना है, हो गया। और यहाँ पर एलियास को हम ब्लैंक छोड़ देंगे, ठीक है। और नीचे बढ़ते हैं, एलियास क्या है तो इसको हम एक एक करके आगे देखेंगे चीज़ें, ठीक है। टेंशन लेने की कोई ज़रूरत नहीं है, बस आप पेशेंस बनाए रखें, ठीक है। अंडर की बात करें तो आपको पता है कि मिस्टर वर्मा किसके अंडर जाएंगे। देखिए यहाँ पर जब लेजर बनता है तो अंडर भी पूछाएगा, मिस्टर वर्मा जाएंगे कैपिटल अकाउंट के, क्योंकि बिजनेस स्टार्ट कर रहे हैं। तो यहाँ पर लिस्ट ऑफ ग्रुप में जितने प्री डिफाइंड ग्रुप है वो सारी लिस्ट यहाँ पर आप देख सकते हैं आ चुकी है, ठीक है। तो यहाँ पर हमें क्या करना है, कैपिटल अकाउंट इस लिस्ट से सेलेक्ट कर लेना है और एंटर करना है। फिर यहाँ पर मेलिंग डिटेल में मिस्टर वर्मा की डिटेल जो है वो आप फिल कर सकते हैं, उनका नेम क्या है, एड्रेस क्या है, स्टेट, ध्यान रखना ये किसकी फिल करनी है, मिस्टर वर्मा की भरनी है, ठीक है। तो यहाँ पर हम मिस्टर वर्मा की डिटेल जो है वो फिल कर देंगे और बाकी चाहे तो हम छोड़ भी सकते हैं। ओरिजिनल जो वर्क करते हैं वहाँ पर हमें सेट करना होता है। फिलहाल यहाँ पर हमने जो है इसको छोड़ दिया जो जैसा है और फाइनली इसको हमने एक्सेप्ट कर लिया। देखिए यहाँ पर एक्सेप्ट का मतलब tally prime में किसी भी चीज़ को सेव करने के लिए उसको एक्सेप्ट बोला जाता है, यानी सेव करना, यानी कि अभी लेजर करंट टाइम में मिस्टर वर्मा का देखिए बन जाएगा, ठीक है। अगर हम एक्सेप्ट कर लेंगे तो लेजर मिस्टर वर्मा का क्रिएट हो चुका और वो ऑटोमेटिक यहाँ पर क्रेडिट में आ चुके हैं, ध्यान देना, ठीक है। रिसिप्ट वाउचर में क्रेडिट में मिस्टर वर्मा यहाँ पर सेट हो गए। अभी बैलेंस यहाँ पर डालेंगे कि कितने से बिजनेस स्टार्ट किया। फिलहाल अगर मान लेते हैं कि इसी बीच में हमारा कंप्यूटर ऑफ हो गया या फिर हम tally prime सॉफ्टवेयर को हमने बंद कर दिया किसी भी रीजन से, तो इस कंडीशन में क्या होगा। देखिए इस कंडीशन में ये होगा कि एंट्री तो हमने अभी पास नहीं की है, यानी कि 3 लाख रुपए ऐसा करके कुछ एंट्री भी नहीं पास की, क्लियर है। लेकिन लेजर हमारा बन चुका है क्योंकि हमने उसको एक्सेप्ट कर लिया था। तो अगर हम बैक चले जाएँ तो अभी देखिए यहाँ पर दिखा रहा है डेमो वाली कंपनी में नो वाउचर एंट्री, यानी कोई एंट्री नहीं है। लेकिन अगर यहाँ पर हम वाउचर में फिर से चलेंगे तो मिस्टर वर्मा का लेजर हमें फिर नहीं बनाना, ध्यान रखना इस बात का। अगर लेजर एक्सेप्ट हो गया एक बार तो मतलब कि वो नहीं बनेगा। तो यहाँ पर मिस्टर वर्मा, ठीक है, सेलेक्ट कर लिया हमने, पहले से बना था लेजर, यानी कि अभी जस्ट पहले बनाया था। और कितने से बिजनेस स्टार्ट किया तो देख लेते हैं, 3 लाख रुपए से बिजनेस स्टार्ट किया है। तो यहाँ पर हम जो है उनका अमाउंट डाल देंगे, क्लियर है।
और यहाँ पर एंटर करेंगे, ठीक है। ध्यान रखना एक चीज़ का कि कई लोग क्या करते हैं कि जब अमाउंट डालते हैं तो उसमें एक जीरो कम या ज़्यादा हो जाता है, इस वजह से जो है रिपोर्ट्स गलत आती है, तो इस चीज़ का आपको ध्यान रखना है बेहद, ठीक है, एंट्री गलत नहीं होनी चाहिए। तो यहाँ पर जैसे ही हमने अमाउंट डाल के एंटर किया तो ये नेक्स्ट टाइम देखिए यहाँ पर पूछ रहा है कि क्या आपको फिर से एक बार और क्रेडिट करना है, क्योंकि हमने बताया था कि किसी किसी एंट्री में क्या होता है, दो या तीन बार क्रेडिट या दो या तीन बार डेबिट भी हो सकता है, ठीक है। तो उसके लिए अगर मान लेते हैं हमारे पास दो बार क्रेडिट है, कोई दिक्कत नहीं, यहाँ पर आप एक बार सी बटन और प्रेस करें, यहाँ पर कहाँ पर देखिए जैसे यहाँ पर हमने अमाउंट डाल के एंटर किया तो तुरंत ये ऑटोमेटिक डेबिट तो आ गया, लेकिन जो आप करना चाहे अगर क्रेडिट करना है तो सी बटन प्रेस करें, एंटर करें, दूसरी बार क्रेडिट आ जाएगा। लेकिन हमें तो एक ही बार क्रेडिट या डेबिट करना है क्वेश्चन में जैसा कि है, तो हम यहाँ पर डी बटन प्रेस करके एंटर करेंगे और डेबिट आ जाएगा, क्लियर है। और डेबिट में हमारा क्या है, कैश है, जो कि पहले से लेजर बना होता है, आप देख सकते हैं यहाँ पर लिस्ट में दो लेजर है, ठीक है। तो यहाँ पर हम कैश को सेलेक्ट कर लेंगे, क्लियर है। और फिर यहाँ पर ये अमाउंट डेबिट साइड में ऑटोमेटिक आ जाएगा। कैसे आ जाएगा, क्योंकि उसको पता है कि क्रेडिट में अगर तीन लाख रुपए है तो डेबिट में भी तीन लाख यानी उतना ही होगा, ठीक है। लेकिन हाँ, अगर आप मान लेते हैं डेबिट दो बार है, यानी कि आपने बिजनेस जो है वो स्टार्ट किया है तीन लाख से, लेकिन डेढ़ लाख रुपए कैश में लगाए और डेढ़ लाख रुपए आपने बैंक में जमा कर दिए हैं मान लेते हैं, तो इस कंडीशन में आप इसका अमाउंट चेंज कर सकते हैं, ठीक है। इसका अमाउंट यहाँ पर आप जो है डेढ़ लाख रुपए कर दे, तो जैसे यहाँ पर आप इसका अमाउंट डेढ़ लाख करके एंटर प्रेस करेंगे तो ऑटोमेटिक एक नया फिर से जो है फील्ड आ जाएगा। और यहाँ पर आपको क्या करना है, डेबिट या क्रेडिट, तो हमको नेक्स्ट टाइम फिर से डेबिट करना है और एंटर करेंगे। और अब यहाँ पर हम जो है क्या सेलेक्ट कर लेंगे, बैंक। अब बैंक का लेजर नहीं बना इसलिए बनाना पड़ेगा, ठीक है। और जब हम बैंक का लेजर यहाँ बना के एंटर करेंगे तो डेढ़ लाख रुपए उससे आ जाएगा। फिलहाल यहाँ पर तो हमें नहीं करना है, तो जैसे ही यहाँ पर अमाउंट हम वापस से तीन लाख रुपए कर देंगे, अब देखिए मैनुअली करना पड़ेगा क्योंकि हमने पुराना अमाउंट डिलीट कर दिया है, ठीक है। चलिए तो यहाँ पर हम तीन लाख रुपए जो है डेबिट में कैश कर देते हैं। और जैसे ही यहाँ पर हम तीन लाख रुपए डाल के एंटर बटन प्रेस करेंगे, तुरंत यहाँ पर जो एक यहाँ पर एक्स्ट्रा डेबिट आ रहा था वो हट जाएगा। क्यों हट जाएगा, क्योंकि उसको amount credit and debit side का बराबर मिल चुका है, ठीक है। अब यहाँ पर जैसे ही हम एंटर करेंगे तो यहाँ पर आगे आपको ऑप्शन मिलेगा नरेशन का, ठीक है। अभी नरेशन क्या होता है इसको समझते देखिए। नरेशन में यहाँ पर आप डाल सकते हैं कमेंट। कमेंट का मतलब, जैसे कमेंट का मतलब आपको पता है कि इस क्वेश्चन से रिलेटेड आप यहाँ पर जो भी लिखना चाहते हैं वो लिख सकते हैं, ये रूल के अंदर नहीं आता, ठीक है। इसमें आप जो मर्जी लिखना, जैसे यहाँ पर हम चाहते हैं कि क्वेश्चन टाइप कर दें कि mister Verma started a business, तो हम वो वो चीज़ यहाँ पर टाइप कर सकते हैं, क्लियर है। तो फिलहाल यहाँ पर इसको हम स्किप करते हैं, बाकी आप अपना देख सकते हैं, अपने मतलब कुछ भी इस एंट्री से रिलेटेड कुछ याद करने के लिए चीज़ें अगर रखना चाहते हैं तो वो यहाँ पर आप लिख सकते हैं, ठीक है। फिलहाल यहाँ पर इसको हम स्किप करते हैं और एंटर करते हैं और यहाँ पर एक्सेप्ट करते हैं। तो अभी यहाँ पर अगर हम एक्सेप्ट कर लेंगे तो यहाँ पर ये एंट्री जो है वो सेव हो जाएगी, क्लियर है। तो जैसे हमने एक्सेप्ट किया ये एंट्री सेव हो चुकी है। तो देखिए यहाँ पर ये एंट्री सेव हो चुकी है, एक अप्रैल में यहाँ पर बता रहा है कि एक एंट्री इसमें है। अभी एक एंट्री है, दो है, ये नहीं बताएगा, बल्कि ये बताएगा कि हाँ अब इसमें एंट्री है, कितनी है वो देखने के लिए हमें डे बुक में चलना होता है। कहाँ चलना होता है, डे बुक में। यहाँ पर आप देख सकते हैं डे बुक हमारे सामने रिपोर्ट है यहाँ पर।
तो यहाँ पर देखिए अभी करंट टाइम में हम डे बुक से देख सकते हैं कि हमने कितनी एंट्री की है। तो यहाँ पर वाउचर से हम क्या करते हैं, ट्रांजैक्शन यानी कि एंट्री पास करते हैं, और अगर हमें देखना हो कि इस डेट में हमने कितनी एंट्री की है तो डे बुक में जाके देख सकते हैं। अच्छा, एक चीज़ और यहाँ पर अभी हमने जो एंट्री की थी उसमें हमने डेट वगैरह सेट करना नहीं बताया था, लेकिन जब हम एंट्री करते हैं तो हम डेट सेट करते हैं, ठीक है। डेट सेट करने की शॉर्ट की क्या है, देखिए यहाँ पर F2, ठीक है, यहाँ पर क्या है F2। तो यहाँ पर हम कीबोर्ड से F2 बटन प्रेस करेंगे और यहाँ पर वाउचर डेट सेट करेंगे, यानी हम कौन से दिन में एंट्री करने जा रहे हैं, ठीक है। तो इससे पहले वाली जो एंट्री हमने जस्ट अभी की थी, ये वाली जो डे बुक में एंट्री आ चुकी है, ये हमने कौन सी डेट में की थी, देखिए फर्स्ट अप्रैल में की थी। कौन सी डेट में की थी, फर्स्ट अप्रैल में, ठीक है, जो कि यहाँ पर डे बुक में फर्स्ट अप्रैल में एक एंट्री पास हुई है, ये दिखा रहा है, क्लियर है। तो मान लेते हैं हमने फर्स्ट अप्रैल को बिजनेस स्टार्ट किया था, तो ये वाली एंट्री हमने फर्स्ट अप्रैल में कर दी, ठीक है। फिर वाउचर में चलते हैं और दूसरी एंट्री पास करते हैं। दूसरी एंट्री क्या है, देखिए दूसरी एंट्री है कि मिस्टर वर्मा ने जो है अट्ठारह हज़ार रुपये का कंप्यूटर खरीदा है, तो पता है कि वाउचर पेमेंट और डेबिट और क्रेडिट में क्या होने वाला है, ठीक है, सारी चीज़ें आपको पता है। तो मान लेते हैं कि कंप्यूटर जो है वो हमने तीन तारीख को खरीदा। कितनी तारीख को खरीदा, तीन तारीख को खरीदा, तीन अप्रैल को खरीदा, तो हम डेट चेंज करेंगे, ठीक है। तो यहाँ पर हम कीबोर्ड से एफ टू बटन प्रेस करेंगे और यहाँ पर हम सेट कर देंगे three minus four, three minus four मतलब तीन, तीसरी तारीख है और चौथा महीना है। यहाँ पर ईयर डालने की आपको कोई जरूरत नहीं, आप इतना डालेंगे तब भी कोई दिक्कत नहीं है, ठीक है। तो यहाँ पर जैसे हम एंटर करेंगे तो देखिए एंटर नहीं हो रहा है, यानी ये डेट एक्सेप्ट नहीं कर रहा है। तो हमने आपको पहले ही बताया था कि tally prime जो कि एक एजुकेशनल मोड है, यानी कि यहाँ पर हमने इसको एजुकेशनल मोड में रखा है, इसलिए इसमें हम जो है डेट नहीं चेंज कर सकते, ठीक है। ये डेट तभी चेंज होगी जब आपके पास टैली का लाइसेंस वर्जन होगा, चाहे वो सिल्वर में हो या फिर वो गोल्ड में हो, ठीक है। यहाँ पर डेट में सिर्फ आप इतना चेंज कर सकते हैं कि हर महीने की फर्स्ट मतलब जो है डेट सेट कर सकते हैं, या उस महीने की लास्ट डेट जो है सेट कर सकते हैं, या उस महीने की सेकंड डेट सेट कर सकते हैं। मतलब तीन डेट आप जो है वो चेंज कर सकते हैं, first date, last, second date and last date उस महीने की, क्लियर है। तो यहाँ पर हमें क्या करना है, देखिए अगर हम दो तारीख सेट करते हैं तो सेट हो जाएगी, यहाँ पर टू माइनस फोर और एंटर। तो यहाँ पर आप देखेंगे कि जो है यहाँ पर दो तारीख सेट हो गई है। पता कैसे चलेगा, तो यहाँ पर देखिए हम क्रेडिट में यहाँ भी थोड़ी देर के लिए कुछ भी सेलेक्ट कर लेते हैं, तो आप ऊपर यहाँ पर देख सकते हैं ये वाउचर डेट यहाँ पर दिखा रहा है, ठीक है, टू अप्रैल यानी सेकंड अप्रैल यहाँ पर सेट है, क्लियर है। तो यहाँ पर फिलहाल यहाँ पर हमें सेकंड अप्रैल पर एंट्री नहीं करनी, हम सारी एंट्री जो है वो फर्स्ट अप्रैल पर ही करेंगे, क्योंकि जैसा कि आपको पता है कि हम डेट नहीं चेंज कर सकते, तो कुछ एंट्रियाँ हम एक तारीख पे कर सकते हैं, कुछ दो पे कर सकते हैं, तो इससे अच्छा है कि हम एक ही तारीख पे सारी एंट्रियाँ करें, यानी कि फर्स्ट अप्रैल पर करें, क्लियर है। तो रियल वर्क में क्या होता है कि हम हर एंट्री में जो एंट्री हम करने जाते हैं उसको देखते हैं कि वो कौन सी डेट की एंट्री है, उस डेट पर करते हैं। लेकिन अभी यहाँ पर हम एजुकेशनल मोड में है तो डेट नहीं चेंज हो सकती, इसलिए हम यहाँ पर क्या करेंगे, सारी एंट्रियाँ फर्स्ट अप्रैल पर ही कर देंगे। तो यहाँ पर वापस हम सेट करते हैं, F2 बटन प्रेस करते हैं और एक चार यानी कि हमने फर्स्ट अप्रैल सेट कर लिया, ईयर ऑटोमेटिक ले लेता है, क्लियर है। तो यहाँ पर हमने देखिए एक एंट्री कर दी थी, अब दूसरी एंट्री करते हैं जिसमें पेमेंट वाउचर है, थोड़ा सा स्पीड जो है वो हम बढ़ाते हैं, ठीक है, क्योंकि चीज़ें हम आपको explain कर चुके हैं डिटेल में। तो वाउचर यहाँ पर F5 यानी हमने पेमेंट वाउचर सेट किया, शॉर्टकट की यहाँ पर आप साइड में देख सकते हैं कंट्रा पेमेंट रिसिप्ट जनरल सभी की लिखी हुई है, ठीक है। चलिए तो पेमेंट वाउचर सेट हो गया।
डेबिट में क्या है, कंप्यूटर है जो कि पहली बार आ रहा है, इसलिए लेजर बनेगा। ध्यान रखना, कंप्यूटर पहली बार है, लेजर बनेगा। तो लेजर बनाने के लिए यहाँ पर हम सिंपली क्रिएट के ऊपर क्लिक करेंगे और लेजर बना सकते हैं। लेकिन यहाँ पर हम अगर क्रिएट पे नहीं क्लिक करना चाहते तो कोई दिक्कत नहीं, यहाँ पर हम कीबोर्ड से अल्ट के साथ में सी बटन प्रेस करेंगे तब भी हमारा लेजर जो है वो क्रिएट हो जाएगा। देखिए यहाँ पर वापस आते हैं, हम एक बार एस्केप बटन से दो बार एस्केप बटन प्रेस किया, वापस आ गए। हमें यहाँ पर लेजर बनाना है तो अल्ट के साथ में सी बटन यहीं पर प्रेस करेंगे। ध्यान रखना करंट टाइम में जहाँ पर कर्सर हमारा है, क्लियर है। अल्ट सी प्रेस करेंगे तो यहाँ पर लेजर क्रिएशन की विंडो आ जाएगी। अल्ट सी जो है वो क्रिएट की शॉर्टकट की होती है। यहाँ पर हमें जो है लेजर बनाना है कंप्यूटर का, और यहाँ पर एंटर करेंगे और अंडर किसके जाएगा, फिक्स्ड असेट्स के जाएगा। किसके अंडर जाएगा, फिक्स्ड असेट्स। एंटर करते हैं, यहाँ पर आप उसकी डिटेल डाल सकते हैं। फिलहाल यहाँ पर इसको हम छोड़ते हैं और एंटर एंटर करके फाइनली इसको भी हम एक्सेप्ट कर लेते हैं। ये भी लेज़र बन गया। कितने का, अट्ठारह हज़ार रुपये का अमाउंट डालते हैं, अट्ठारह हज़ार एंटर। और अब की बार हमें क्रेडिट ही रखना है, दूसरी बार में क्रेडिट क्या रखना है, देखिए कैश रखना है, इसलिए कैश सेलेक्ट कर लेते हैं। अट्ठारह हज़ार अमाउंट ऑटोमेटिक आ गया और एंटर किया। और नरेशन में हमें यहाँ पर कुछ नहीं रखना है और फाइनली एंटर करके इसको हमने एक्सेप्ट कर लिया। तो दो एंट्रियाँ यहाँ पर हो चुकी हैं। वापस चलते हैं और डे बुक में आपको दिखाते हैं। देखिए डे बुक में यहाँ पर ये दो एंट्री फर्स्ट अप्रैल में दिखा रही है, क्योंकि दोनों को हमने जो है फर्स्ट अप्रैल में ही किया है। क्लियर है। वापस आते हैं, वाउचर में चलते हैं। वापस कैसे आते हैं, इसके बटन से पता होगा आपको, ठीक है। ये बार बार बताने की हमें जरूरत नहीं है, ठीक है। इसके बटन से वापस आ सकते हैं कहीं भी हो, और अंदर जाने के लिए उस ऑप्शन पे आपको जाके एंटर करना है, अंदर जा सकते हैं। क्लियर है। तो वाउचर में है। तीसरी एंट्री क्या है देखते हैं फटाफट। तीसरी एंट्री हमारी है कि मिस्टर वर्मा ने क्या किया है, office table and office chair खरीदा है इन कैश, यानी नगद खरीदा है। तो यहाँ पर office table and office chair दोनों के लेजर बनेंगे, अंडर जाएगा फिक्स्ड असेट्स के, ठीक है। देखिए Tally Prime में लेजर बनाने के कई तरीके हैं, जो अभी हमने बताया, एक तो क्रिएट और दूसरा अल्ट के साथ सी बटन। तो ये जो हम लेजर बना रहे हैं ये हम एंट्री करते टाइम ही लेजर बना रहे हैं, यानी कि एंट्री करते समय लेजर बना रहे हैं। अगर आप लेजर एंट्री करने से पहले बनाना चाहते हैं तो वो भी कर सकते हैं। उसके लिए देखिए यहाँ पर हम दोनों लेजर बनाते हैं। उसके लिए हमें जाना है इसमें मास्टर्स में क्रिएट में। मास्टर्स क्या होते हैं तो देखिए बता देते हैं कि मास्टर्स टैली में जो चीज़ें क्रिएट की जाती हैं, चाहे वो लेज़र हो, वाउचर हो, एडिटिंग करनी हो लेज़र की या ग्रुप बनाने हैं, ठीक है, ये सब चीज़ें मास्टर्स कहलाती हैं, ठीक है। ध्यान रखना टैली में यानी Tally Prime में जो हम लेज़र वगैरह बनाते हैं वो सब मास्टर्स कहलाते हैं, ठीक है। तो हम यहाँ पर मास्टर्स में जाके क्रिएट करेंगे। अब यहाँ पर क्या क्रिएट करना है, देखिए हमने बताया था कि आप ग्रुप भी जो है वो क्रिएट कर सकते हैं। ग्रुप 28 ग्रुप आपके होते हैं प्री डिफाइंड, क्लियर है। लेकिन अगर हम और चाहें तो हम बना सकते हैं सेकेंडरी ग्रुप। तो यहाँ पर हम ग्रुप में जाके ग्रुप क्रिएट कर सकते हैं, लेकिन हमें तो लेज़र क्रिएट करना है ना, तो उसके लिए हमने जैसा कि बताया गेटवे ऑफ टैली में आपको मास्टर्स में क्रिएट में जाना है और यहाँ से आप लेजर क्रिएट कर पाएंगे, ठीक है। इसमें आपको लेजर सेलेक्ट करना है और देखिए वही सेम चीज़ है, लेजर क्रिएशन आ गया। यहाँ से भी आप लेजर क्रिएट करके एक्सेप्ट कर लेंगे। तो अगर यहाँ से आप लेजर बना लेते हैं, क्लियर है। देखिए एक लेजर हम बनाते हैं यहाँ पर ऑफिस टेबल का, और अंडर किसके जाएगा आपको पता है फिक्स्ड असेट्स। यहाँ पर इसको हम एक्सेप्ट कर लेते हैं, ये एक्सेप्ट हो गया। अब देखिए एक्सेप्ट हो गया, लेकिन अभी भी लेजर क्रिएशन की विंडो है क्योंकि हम स्पेशली यहाँ पर लेजर बना रहे हैं। तो दूसरा लेजर हमारा है ऑफिस चेयर का, और ये भी अंडर फिक्स्ड असेट्स के जाएगा और इसको यहाँ पर भी हम एंटर एंटर करके एक्सेप्ट कर लेते हैं, हो गया। यहाँ पर देखिए एक लास्ट में आप ऑप्शन देख रहे होंगे ओपनिंग बैलेंस का, यहाँ पर नीचे लास्ट में एक ऑप्शन आता है।
ओपनिंग बैलेंस का। तो इसके बारे में भी हम बात करेंगे आने वाले वीडियोस में। तो जब भी हम किसी चीज़ का लेजर बनाते हैं तो अगर उसका कोई ओपनिंग बैलेंस है, यानी कि वो पहले से ही एग्जिस्ट करता है आपके बिजनेस में, उसका कुछ कैश है या कुछ जो भी है, तो यहाँ पर हम ओपनिंग बैलेंस में वो चीज़ डाल सकते हैं, ठीक है। चलिए फिलहाल इसके बारे में तो हम आगे देखेंगे। तो यहाँ पर देखिए हमने दोनों लेजर बना लिए। वापस चलते हैं इसके बटन से और चलते हैं सीधे फिर से ट्रांजेक्शन वाउचर में। अब यहाँ पर आप देखेंगे कि हमें यहाँ से लेजर नहीं बनाना पड़ेगा क्योंकि हमने वहाँ से बना लिए थे। क्लियर है? तो आप एंट्री करते समय भी लेजर बना सकते हैं और पहले भी बना सकते हैं, दोनों चीज़ें बताइए। बाकी आगे बढ़ते हैं। तो यहाँ पर ऑफिस टेबल, ऑफिस टेबल यहाँ पर कितना है देखिए, क्वेश्चन देखते हैं। ऑफिस टेबल, ऑफिस टेबल पैंतीस सौ रुपये है। एक चीज़ का ध्यान रखना, इसमें ऑफिस टेबल डेबिट पहले फिर ऑफिस चेयर है, तो आप वहाँ पर कुछ भी ऊपर नीचे कर दें कोई फ़र्क नहीं पड़ता, ठीक है। फिलहाल ऑफिस टेबल पैंतीस सौ रुपये, ऑफिस चेयर चार हज़ार रुपये है। तो यहाँ पर इसकी एंट्री करते हैं। ऑफिस टेबल कितना है, पैंतीस सौ रुपये है। और दूसरी बार यहाँ पर फिर से डेबिट है, तो देखिए यहाँ पर हम डी बटन प्रेस करके एंटर करेंगे और यहाँ पर ऑफिस चेयर सेलेक्ट करेंगे, कितना, चार हज़ार रुपये हो गया। क्रेडिट में यहाँ पर आपका हो जाएगा कैश, क्योंकि हमने नगद पेमेंट किया। और देखिए यहाँ पर ये ऑटोमेटिक इसने कैलकुलेट कर लिया कि सात हज़ार पाँच सौ रुपये दोनों बार डेबिट में जो है वो क्रेडिट में एक बार हो जाएगा। क्लियर है? तो यहाँ पर इसको भी हम एक्सेप्ट करते हैं, एंटर किया और एक बार और एंटर किया और यहाँ पर एक्सेप्ट की विंडो आई और इसको भी हमने एक्सेप्ट कर लिया। तो ये एंट्री भी जो है वो हमने कर दी है, ठीक है। ये भी एंट्री भी पास हो गई। आगे बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर फोर। यहाँ पर पचास हज़ार रुपये जमा किया गया, तो यहाँ पर क्रेडिट में कैश है, वाउचर कंट्रा है, ठीक है। वाउचर आपको ध्यान रखना है, वाउचर गलत नहीं करना है। वाउचर यहाँ पर एफ फोर यानी कंट्रा हो गया। क्रेडिट में यहाँ पर कैश ही होगा, क्योंकि हम क्या कर रहे हैं, बिजनेस में पैसा पचास हज़ार रुपये, मतलब जो बैंक में पैसा है पचास हज़ार जमा कर रहे हैं, ठीक है। तो यहाँ पर पचास हज़ार रुपये हो गया आपका। डेबिट में यहाँ पर लेजर बनेगा, तो अल्ट के साथ सी और यहाँ पर हम H D F C bank का लेजर बना लेते हैं। H D F C bank under जाएगा बैंक अकाउंट के, तो यहाँ पर बैंक अकाउंट सेलेक्ट कर लिया और बाकी यहाँ पर आप अपनी बैंक की डिटेल जो है वो यहाँ पर डाल सकते हैं, ठीक है। और यहाँ पर फाइनली इसको हम एक्सेप्ट करते हैं। अभी यहाँ पर डिटेल हम स्किप छोड़ देते हैं और इसको हमने एक्सेप्ट कर लिया, तो बैंक का लेजर बन गया और एंटर करते हैं। फिर यहाँ पर आप देखेंगे कि इसमें एक नई चीज़ आ गई, यहाँ पर bank allocation for H D F C bank. तो यहाँ पर ये बैंक से रिलेटेड कुछ डिटेल है, तो यहाँ पर इसे भी हमें जो है एक्सेप्ट कर लेना है और फाइनली यहाँ पर इसको हम एक्सेप्ट कर लेंगे। तो ये भी यहाँ पर एंटर करके हमने एक्सेप्ट कर लिया, ये एंट्री भी पास हो गई। आगे बढ़ते हैं, क्वेश्चन नंबर फोर हो गया। Question number five, question number five में क्या हुआ है, स्टेशनरी खरीदी गई है जो कि इनडायरेक्ट एक्सपेंसेज है, दो हज़ार रुपये की कैश में। वाउचर कौन सा है, पेमेंट है, तो यहाँ पर हम वाउचर पेमेंट सबसे पहले लगाएंगे, लेजर बनाएंगे। अब यहाँ पर आपको पता चल गया होगा कि हम अल्ट के साथ सी बटन प्रेस करेंगे और लेजर बनाएंगे स्टेशनरी का। तो यहाँ पर स्टेशनरी एक्सपेंसेज, एक्सपेंसेज को शॉर्ट में हम ई एक्स पी यहाँ पर लिख दे रहे हैं, कोई दिक्कत नहीं है। अंडर जाएगा इनडायरेक्ट एक्सपेंसेस, अंडर जाएगा इनडायरेक्ट एक्सपेंसेस और यहाँ पर टाइप ऑफ लेजर, तो इसको हम नॉट अप्लीकेबल कर देंगे, इसके बारे में हम आगे बात करेंगे क्या होता है, ठीक है। अभी यहाँ पर नॉट अप्लीकेबल और इसको हम फाइनली एक्सेप्ट कर लेंगे। और इसका अमाउंट कितना था, दो हज़ार रुपये, दो हज़ार की खरीदी थी। क्रेडिट में क्या है, कैश है, कैश सेलेक्ट कर लिया और यहाँ पर हमने एक्सेप्ट कर लिया। क्लियर है, तो ये एंट्री भी एक्सेप्ट हो गई। आगे बढ़ते हैं और उसके बाद question number six, mobile phone Raj telecom यानी मोबाइल फ़ोन उधार खरीदा था, जिसमें डेबिट मोबाइल फ़ोन, वाउचर यहाँ पर जर्नल होगा क्योंकि उधार है और जर्नल की शॉर्ट की होती है एफ सेवन, यहाँ पर आप साइड में देख सकते हैं। तो यहाँ पर हमने एफ सेवन प्रेस किया और जर्नल वाउचर में डेबिट में क्या है, मोबाइल फ़ोन लेजर बनाएंगे, पता चल गया होगा।
अल्ट के साथ सी बटन प्रेस करेंगे डेबिट में और यहाँ पर हम मोबाइल फ़ोन का लेज़र बना लेंगे। अंडर किसके जाएगा? फिक्स्ड असेट। क्लियर है ना सारी चीज़ें। चलिए तो यहाँ पर mobile phone under fixed asset हो गया और एंटर किया, एक्सेप्ट किया। मोबाइल फ़ोन कितने का है तो यहाँ पर आप देख सकते हैं कितने का है, पाँच हज़ार का है। ठीक है, तो यहाँ पर पाँच हज़ार रुपये हो गया और क्रेडिट में यहाँ पर राज टेलीकॉम है। तो जैसा कि हमें पता है कि दोनों लेज़र बनने हैं, यहाँ पर राज टेलीकॉम का भी बनना है, तो राज टेलीकॉम ये अंडर किसके जाएंगे? सन्ड्री क्रेडिटर के जाएंगे। ठीक है, तो यहाँ पर क्रेडिट में हम अल्ट के साथ सी और राज टेलीकॉम का लेजर बनाते हैं और ये अंडर किसके जाएंगे? सन्ड्री क्रेडिटर। तो सन्ड्री क्रेडिटर सेलेक्ट करने के लिए देखिए करना क्या होता है, यहाँ पर आप पूरी लिस्ट में ऐसे ढूंढेंगे तो टाइम लगेगा, तो सीधे हम यहाँ पर अंडर में एस यू ऐसे प्रेस कर देते हैं, मतलब कुछ जो है उसके एक दो अक्षर प्रेस करेंगे तो आ जाएगी लिस्ट और साइड में जाके आप जो है एरो से सेलेक्ट कर सकते हैं। जो आपके चार एरो दिए गए ना, टॉप बॉटम लेफ्ट राइट वाले, उसमें से आप सेलेक्ट करके सन्ड्री क्रेडिटर पे एंटर कर दें। क्लियर है। फिर यहाँ पर आप ऑप्शन एक देखेंगे, इसमें maintenance balance bill by bill, यानी कि इसमें जो ऑप्शन है इसको यहाँ पर फिलहाल अभी हम एस कर देंगे और ये है क्या तो इसके बारे में हम आगे देखेंगे। ठीक है, तो फिलहाल यहाँ पर इसको भी हम ये जो है यस करके और एक्सेप्ट कर लेते हैं और यहाँ पर एंटर एंटर करते हुए इसको हमने एक्सेप्ट कर लिया। क्लियर है। देखिए यहाँ पर जितनी चीज़ें बेसिक नज़रिए से इंपॉर्टेंट है वो सारी हम कवर कर रहे हैं, लेकिन कुछ ऐसी भी चीज़ें हैं जो अगर हम आपको अभी बताएंगे तो समझने में दिक्कत होगी, इसलिए उनको हम आगे बताएंगे। ठीक है, जब हम कैश स्टडी एक्सरसाइज स्टार्ट करेंगे तो ध्यान रखना, टेंशन मत लेना कि ये चीज़ जो है हम छोड़ रहे हैं तो आगे नहीं पढ़ेंगे, ऐसा कुछ नहीं है, सारी चीज़ें कवर करेंगे। एंटर करते हैं, यहाँ पर ये पूछ रहा है कि जो ट्रांजेक्शन यहाँ पर हो रहा है क्या है, तो यहाँ पर हम इसको कर देंगे न्यू रेफर ट्रांजेक्शन, यानी कि ये नया ट्रांजेक्शन है, तो यहाँ पर हम न्यू सेलेक्ट कर लेंगे अभी के लिए। बाकी मेथड ऑफ एडजस्टमेंट इसके बारे में हम आगे बताएंगे। और एंटर करते हैं यहाँ पर, एंटर एंटर करते हुए फाइनली इस एंट्री को भी हम एक्सेप्ट कर लेते हैं। तो यहाँ पर ये एंट्री भी आपकी कंप्लीट हो गई। क्वेश्चन नंबर सिक्स, आगे बढ़ते हैं। क्वेश्चन नंबर सेवन, मिस्टर ओमा ने क्या किया है, विड्रॉ किया है दस हज़ार रुपये H D F C bank से, यानी कि कैश में। वाउचर क्या हो जाएगा, कंट्रा, तो यहाँ पर कंट्रा वाउचर हो गया। क्रेडिट में आपका क्या हो जाएगा, H D F C bank, क्योंकि विड्रॉ किया है तो बैंक पैसा दे रही है कितना, दस हज़ार रुपये, और यहाँ पर इसको एंटर करेंगे। डेबिट में आपका कैश हो जाएगा कितना, दस हज़ार रुपये, और इसको हमने एक्सेप्ट कर लिया, ये एंट्री भी पास हो गई। ठीक है, एंट्री करते समय ध्यान रखना है कि क्रेडिट क्या है, डेबिट क्या है, उसका अमाउंट कितना है, सारी चीज़ें, क्योंकि अगर गलती हो गई तो पकड़ नहीं पाओगे गलती। ठीक है, रियल वर्क में बहुत कम ही गलतियां जो है वो पकड़ में आती हैं, हालांकि रियल वर्क में गलतियां लोग कम भी करते हैं या फिर हम कह सकते हैं नहीं होती हैं, हालांकि गलतियां हो जाती हैं वो अलग बात है। फिलहाल यहाँ पर अगला क्वेश्चन है जिसमें राज टेलीकॉम को पाँच हज़ार रुपये पे कर दिया, वाउचर पेमेंट और कैश में पे किया है। तो वाउचर पेमेंट और राज टेलीकॉम का लेजर पहले से बना है, आपको पता है, तो राज टेलीकॉम यहाँ पर डेबिट में आ जाएंगे और यहाँ पर जैसे ही डेबिट आप करेंगे तो आप देख सकते हैं इनका बता रहे हैं करंट बैलेंस इनका पाँच हज़ार रुपये क्रेडिट में है ऑलरेडी, यहाँ पर आप नीचे देख सकते हैं ना, तो यानी क्रेडिट में पाँच हज़ार इनका है और यहाँ पर अभी हम क्या कर देंगे, पाँच हज़ार रुपये डेबिट कर देंगे, यानी इनको पेमेंट कर रहे हैं, और यहाँ पर हम इसको एडजस्ट कर देंगे। ठीक है, यहाँ पर ए जी एस टी मतलब यानी कि एडजस्ट करना है जो पुराना ट्रांजेक्शन था, और यहाँ पर आप देखेंगे एडजस्ट किससे करना है, ये पाँच हज़ार रुपये जो क्रेडिट में पहले से थे इसको हमें एडजस्ट करना है। तो ये जो ऑप्शन आ रहा है ये बिल वाइज डिटेल का ही आ रहा है। तो आपको याद होगा जब हमने राज टेलीकॉम का लेजर बनाया था maintenance detail bill by bill, तो इसीलिए हमने यस किया था ताकि जो है वो ध्यान रखे कि जो हमारे सन्ड्री क्रेडिटर या डेबिटर हैं उनका पुराना बैलेंस बकाया है कितना है, वो सारी चीज़ें ट्रैक करता रहे, ठीक है। इसीलिए ये ऑप्शन हमने जो है यस किया था वहाँ पर और ये इसी के वजह से आ रहा है, ठीक है। तो यहाँ पर फिलहाल उसको हमने एडजस्ट कर दिया और एंटर करते हैं और आप देखेंगे कि राज टेलीकॉम का करंट बैलेंस अभी जीरो हो गया है, ठीक है, क्लियर है। लेकिन अभी अगर यहाँ पर एंट्री को हमने एक्सेप्ट नहीं किया है, अगर हम टैली बंद कर देते हैं ऐसे, तो यहाँ पर ये बैलेंस एडजस्ट नहीं होगा क्योंकि एंट्री को हमने एक्सेप्ट ही नहीं किया, फिर वापस से बैलेंस राज टेलीकॉम में दिखाने लगेगा। ध्यान रखना, जब टैली में किसी भी चीज़ को हम एक्सेप्ट कर लेते हैं तब वो चीज़ क्रिएट हो जाती है, सेव हो जाती है, ठीक है। फिलहाल राज टेलीकॉम यहाँ पर डेबिट हो गए, क्रेडिट में आपको पता है कैश होने वाला है और यहाँ पर इसको भी हमने एक्सेप्ट कर लिया, ये एंट्री भी क्लियर हो गई। चलिए वापस आते हैं यहाँ पर और क्वेश्चन नंबर नाइन जिसमें क्या हुआ है आपको पता है स्टेशनरी एक्सपेंसेस जो है खर्चा किया गया है, सुकून ऑफसेट ने दिया है यानी उधार है, सुकून ऑफसेट का लेजर बनेगा, स्टेशनरी पहले बन चुका है, पैंतालीस रुपये वाउचर जनरल है, ठीक है। तो यहाँ पर वाउचर जनरल हो गया, डेबिट में आपका स्टेशनरी एक्सपेंसेस कितना है पैंतालीस सौ रुपये है, देख लेते हैं एक बार, पैंतालीस सौ ही है, हाँ पैंतालीस सौ ही है, ठीक है। और क्रेडिट में आपका क्या हो जाएगा सुकून ऑफसेट जिनका लेजर बनेगा, तो लेजर कैसे बनना है आपको पता चल गया होगा, ठीक है। अल्ट के साथ सी बटन प्रेस करना है सुकून ऑफसेट और यहाँ पर हम एंटर करेंगे और यहाँ पर हमें अंडर में सन्ड्री क्रेडिटर सेलेक्ट करना है। लेकिन यहाँ पर आप देख सकते हैं कि सन्ड्री क्रेडिटर इसमें पहले से ही आ रहा है। पहले से क्यों आ रहा है तो यहाँ पर देखिए आपको बता दें इसमें कोई मैजिक नहीं है, जादू नहीं है कि अपने आप से आ रहा है, समझ गया सन्ड्री क्रेडिटर, ऐसा नहीं है, ठीक है। यहाँ पर हो सकता है कि हमने जस्ट इससे पहले जो लेजर बनाया हो उसमें हमने अंडर सन्ड्री क्रेडिटर किया हो इसलिए आ रहा है, ठीक है। बाकी और कोई इसमें मैजिक नहीं है, ध्यान रखना। तो फिलहाल आ रहा है तो ठीक है, हम इसको एंटर करके ऐसे ही एक्सेप्ट कर लेंगे और इसमें भी maintenance balance bill by bill इसको यस कर देंगे और एंटर करते हैं और यहाँ पर एंटर करते हुए इस लेजर को हम क्रिएट कर लेते हैं और यहाँ पर इसको भी अमाउंट जो है ऑटोमेटिक आ गया और इसको भी हम कर देंगे न्यू रेफर ट्रांजेक्शन और इसको भी हम जो है एक्सेप्ट कर लेंगे, क्लियर है। चलिए तो यहाँ पर ये एंट्री भी पास हो गई। आगे बढ़ते हैं question number ten. Question number ten में क्या हुआ है, रेंट दिया गया है यानी कि अट्ठाईस सौ रुपये डेबिट में रेंट है और चेक द्वारा दिया गया है, वाउचर पेमेंट ही होना है। तो वाउचर पेमेंट एंड डेबिट में रेंट, लेजर बना लो भाई फटाफट, रेंट एक्सपेंसेज एक्सपेंसेस, ठीक है। और अंडर किसके जाएगा, इनडायरेक्ट एक्सपेंसेस, इनडायरेक्ट एक्सपेंसेस के जाएगा, आप वहां से देख सकते हैं। और इसको एक्सेप्ट किया, कितना रेंट दिया गया है, रेंट दिया गया अट्ठाईस सौ रुपये। चलिए अट्ठाईस सौ रुपये इतना सस्ता रूम मिल गया मिस्टर वर्मा को फिलहाल अट्ठाईस सौ रुपये। और क्रेडिट में यहाँ पर बात करते हैं तो क्रेडिट में यहाँ पर H D F C bank हो जाएगा क्योंकि इसको हमने चेक से पे किया है, ठीक है। तो H D F C bank और यहाँ पर ये चेक नंबर वगैरह पूछ रहे थे तो फाइनली इसको हमने एक्सेप्ट कर लिया, ठीक है। चलिए ये एंट्री भी पास हो गई। बात करते हैं क्वेश्चन नंबर इलेवन जिसमें यहाँ पर इलेक्ट्रिसिटी बिल पेमेंट किया गया है यानी कि बिजली का बिल दिया गया सात सौ रुपये। बिल भी इतना कम आ रहा है इनका, चलिए कोई नहीं, हमें तो एंट्री करनी है। पेमेंट वाउचर यहाँ पर लेजर बनाते हैं इलेक्ट्रिसिटी बिल का तो यहाँ पर इलेक्ट्रिसिटी एक्सपेंसेस एंटर करते हैं और ये भी अंडर इनडायरेक्ट एक्सपेंसेस के ही जाएगा। देखिए अभी हमने जस्ट इससे पहले रेंट एक्सपेंसेस का लेजर बनाया था तो वहाँ पर इनडायरेक्ट एक्सपेंसेस सेट किया था, तो यहाँ पर भी वही चीज़ आ रही है, ठीक है। तो पता चल गया होगा। चलिए यहाँ पर इलेक्ट्रिसिटी बिल कितना दिया है, सात सौ रुपये दिया है। एंटर करते हैं और कैसे दिया है, कैश में दिया है, तो यहाँ पर हम कैश सेलेक्ट कर लेंगे और एंटर और इसको एक्सेप्ट कर लिया, ठीक है। चलिए फिर यहाँ पर बात करते हैं, फिर उसके बाद अगले एंट्री में सुकून ऑफसेट को पैंतालीस रुपये पे किया गया है, ठीक है। तो यहाँ पर हम इसकी एंट्री करते हैं, वाउचर पेमेंट हो जाएगा। वाउचर पेमेंट जो कि ऑलरेडी सेट है, जो क्योंकि इससे पहले वाली एंट्री हमने पेमेंट पे ही की थी, ठीक है। और यहाँ पर सारी एंट्री हम फर्स्ट अप्रैल यानी एक ही डेट पे कर रहे हैं, ठीक है। तो डेबिट में यहाँ पर सुकून ऑफसेट हो जाएंगे, कितना है अमाउंट इनका, तो आप देख सकते हैं पैंतालीस सौ रुपये है, ठीक है। और इसको हम क्या करेंगे, यहाँ पर एडजस्ट कर देंगे पुराने वाले ट्रांजैक्शन से, इसको एडजस्ट कर दिया। और क्रेडिट में यहाँ पर क्या हो जाएगा, देखिए कैश है तो यहाँ पर कैश हो जाएगा पैंतालीस रुपये और एंट्री एक्सेप्ट हो गई, ठीक है। चलिए अब देखिए यहाँ पर क्या हुआ है कि सुकून ऑफसेट को कैश में पेमेंट नहीं किया गया बल्कि चेक से पेमेंट किया गया, यानी कि बैंक में। तो अब अगर ये गलत हो गई एंट्री और हमें मान लो पता भी चल गया तुरंत, तो इसको सही कैसे करेंगे? तो देखिए सही करने का तरीका एक तो ये है कि अगर जस्ट अभी गलत हुई है, नहीं इससे पहले वाली एंट्री, तो कीबोर्ड से हम पेज अप की प्रेस करेंगे। यहीं पर क्या प्रेस करेंगे, पेज अप। आपको पता है पेज अप पेज डाउन कहाँ है, कीबोर्ड में आप देख सकते हैं जो एरो बटन होती है उसी के ऊपर है, ठीक है। तो आपको पेज अप की प्रेस करनी है और आप जो है एडिटिंग मोड में आ जाएंगे, यानी कि ये एंट्री जस्ट अभी जो हमने पहले की थी वही यहाँ पर एंट्री ओपन हो चुकी है अल्ट्रेशन मोड में, ठीक है। पेज अप से क्या होता है कि जितनी बार आप पेज अप करेंगे एक एक करके आप पुरानी एंट्रियाँ यहाँ पर एडिट कर सकते हैं, मतलब देख सकते हैं, और पेज डाउन से वापस आप नीचे जा सकते हैं, ठीक है। तो देखिए वापस आ गए। फिलहाल अभी हमें पेज अप प्रेस करना है और सुकून ऑफसेट को हमने कैश में नहीं बल्कि जो है बैंक यानी कि चेक से पेमेंट किया है, ठीक है। तो यहाँ पर हमें क्रेडिट में क्या सेलेक्ट करना है, बैंक। तो कोई दिक्कत नहीं, गलत हो गया अगर तुरंत पता चल गया तो कैश को हटा के यहाँ पर हम जो है H D F C bank select कर लेंगे, ठीक है। ये गलतियाँ कई बार अक्सर हो जाती है, तो ध्यान रखना इस बात का कि अगर नगद पेमेंट किया गया है तो कैश रखना है और चेक है तो बैंक रखना है, इस चीज़ का आपको ध्यान रखना है, वरना फिर कैश और बैंक जो है गड़बड़ हो जाएगा, ठीक है। तो अगर कभी कैश और बैंक की रिपोर्ट गलत भी होती है आगे, तो इस तरीके से आप पता लगा सकते हैं कि जो कैश और बैंक से पेमेंट किया है उसको उस एंट्री को क्रॉस चेक कर सकते हैं, ठीक है। तो यहाँ पर क्रेडिट में H D F C bank हो गया। चलिए यहाँ पर इसको हम एक्सेप्ट कर लेते हैं, अभी यहाँ पर सही है, और इसको हम फाइनली एक बार फिर से एक्सेप्ट करना पड़ेगा, तो फिर से हमने एक्सेप्ट कर लिया, एंट्री हो गई, ठीक है, क्लियर है। तो एंट्री को कैसे एडिट करते हैं पता चल गया। अगर इस तरह से पेज अप करके नहीं करना है तो दूसरा तरीका है, आप वापस जाएं बैक, ठीक है, और यहाँ डे बुक में जाएं। कहाँ पर, डे बुक में, और डे बुक में उस एंट्री को देखें कहाँ पर है। जैसे थोड़ी देर के लिए मान लेते हैं कि ऑफिस टेबल वाली एंट्री है गलत हो गई, इसको सही करना है, अमाउंट मान लेते हैं ज़्यादा या कम हो गया है, तो हम इसी एंट्री को एंटर करेंगे और ये भी एडिटिंग मोड में आ जाएगा और इसमें जो भी चेंजेस आप करना चाहें आराम से कर सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं, ठीक है। अच्छा एक चीज़ यहाँ पर और है कि मान लेते हैं अगर लेज़र बनाते टाइम अंडर गलत कर दिया तब क्या करेंगे। तो वैसे अगर गलत हो गया है और गलती पता चल गई है तो कुछ नहीं करना है आपको, जो है लेजर पे पहुंचना है, यानी ऑफिस टेबल का मान लेते हैं गलत हो गया तो ऑफिस टेबल पे पहुंचे और यहाँ पर कंट्रोल के साथ में एंटर बटन प्रेस करना है। क्या प्रेस करना है, उसी पे पहले तो पहुंचना है, वहाँ पर पहुंचने के बाद फिर उसके बाद कंट्रोल के साथ में इंटर बटन प्रेस करना है और आप देखेंगे कि जो लेज़र है वो अल्ट्रेशन मोड में यहाँ पर ओपन हो जाएगा। और फिर उसके बाद आप यहाँ पर लेज़र का कोई मीनिंग जो है वो चेंज करना है वो भी कर सकते हैं, या अंडर बदलना है बदल सकते हैं, ठीक है। और बदलने के बाद फाइनली इसको जो है आपको एक्सेप्ट करना पड़ेगा, ध्यान रखना, ठीक है, क्लियर है। अगर आप लेज़र डिलीट करना चाहते हैं तो डिलीट भी कर सकते हैं, उसके लिए यहाँ पर आपको अल्ट के साथ में डी बटन प्रेस करना है। क्या प्रेस करना है, अल्ट के साथ में डी बटन। लेकिन यहाँ पर जब आप अल्ट डी प्रेस करेंगे तो देखिए डिलीट नहीं हो रहा, ये अल्ट डी हम प्रेस कर रहे हैं लेकिन नहीं हो रहा। क्यों नहीं हो रहा? क्योंकि ये लेज़र यूज हो रहा है, यानी यूज हो चुका है। समझ आ रही बात कि नहीं? यानी एडिटिंग तो हम कर सकते हैं, ऑफिस टेबल की जगह कुछ भी कर सकते हैं, यहाँ पर अंडर चेंज कर सकते हैं, सारी चीज़ें कर सकते हैं, लेकिन डिलीट नहीं कर सकते अभी। क्यों नहीं कर सकते? डिलीट करने का तरीका वही है जो हमने बताया, पहले आप अल्ट्रेशन मोड में पहुंचे और अल्ट के साथ में डी बटन प्रेस करें, डिलीट हो जाएगा। कोई भी चीज़ हो, कंपनी डिलीट करनी है, लेजर डिलीट करना है, ग्रुप डिलीट करना है, कुछ भी अगर डिलीट करना है जो आपने बनाया है तो सबसे पहले तो अल्ट्रेशन मोड में पहुंचना है और अल्ट के साथ डी बटन प्रेस करके डिलीट कर सकते हैं। लेकिन लेजर तब तक नहीं डिलीट होगा जब तक कि उस लेजर को आप अनयूजेबल नहीं बनाएंगे। अभी ऑफिस टेबल पर ये लेजर यूज में है और ये इसकी एंट्री पास हो चुकी है, इसलिए ये लेजर डिलीट नहीं हो सकता। तो सबसे पहले तो आपको ये एंट्री डिलीट करनी पड़ेगी, ठीक है। ये जो एंट्री आप सामने देख रहे हैं ना, ऑफिस टेबल ऑफिस शेयर की, ये एंट्री डिलीट करनी पड़ेगी, ठीक है। तो ये एंट्री कैसे डिलीट करेंगे, उसके लिए भी वही सेम चीज़ है, अल्ट के साथ में डी बटन प्रेस करो, देखो ये यहाँ पर डिलीट हो जाएगी, एंट्री डिलीट हो जाएगी, कोई दिक्कत नहीं, ठीक है। तो यहाँ पर जैसे ही हम यस करेंगे एंट्री हमारी डिलीट हो जाएगी। देखिए हमने डिलीट कर दिया, ऑफिस टेबल वाली एंट्री डिलीट कर दी, हो गई डिलीट। अब अगर हम चाहें तो लेजर डिलीट कर सकते हैं, लेकिन अब लेजर डिलीट करने के लिए हमें कहाँ जाना है, हमें जाना पड़ेगा अल्टर में। कहाँ जाना पड़ेगा, देखिए क्रिएट में जाके हमने लेजर क्रिएट किया था, अब मास्टर्स में ही अल्टर में जाएंगे और यहाँ से हम लेजर सेलेक्ट करेंगे और जितने लेजर बने सारे आ जाएंगे। अब यहाँ पर मान लेते हैं office chair and office table का लेजर इसमें से एक डिलीट करना है, तो इसको हमने एंटर किया और अब यहाँ पर हम डिलीट कर सकते हैं। देखिए जैसे ही अल्ट डी प्रेस करेंगे तो यहाँ पर डिलीट की विंडो आ जाएगी, लेकिन चलिए इसको डिलीट नहीं करते, कैसे करना है ये हमने बता दिया आपको प्रैक्टिकली, ठीक है। चलिए तो जो एंट्री हमने ऑफिस टेबल वाली जस्ट अभी डिलीट कर दी है, इसको एक बार फिर से पास कर देते हैं। ध्यान रखना हमने लेजर डिलीट नहीं किए हैं, लेकिन डिलीट करना बता दिया आपको, ठीक है। तो यहाँ पर हम जो है वाउचर पेमेंट और यहाँ पर हम सेट कर देते हैं ऑफिस टेबल की एंट्री। अब आप सोच रहे होंगे कि एंट्री हमने डिलीट कर दी, अब पास कर रहे हैं तो ये तो लास्ट में चली जाएगी, ऐसा नहीं है। लास्ट का मतलब क्या है यहाँ पर, लास्ट का मतलब तो यही हुआ ना कि सारी एंट्रियाँ जब हमने फर्स्ट अप्रैल पर ही की हैं, यानी सारी एंट्रियाँ हमने फर्स्ट अप्रैल पर की, तो इसमें कोई मतलब ही नहीं है कौन सी पहले हुई कौन सी बाद में हुई। हाँ ये था कि office chair and office table अगर मान लेते हैं सेकेंड अप्रैल पर होती है और आज ट्वेंटी एट अप्रैल हमने सेट कर रखी होती है ऐसा कुछ, तो उस कंडीशन में जो है थोड़ा सा दिक्कत होती। लेकिन फिलहाल यहाँ पर तो अभी हम सीख रहे हैं तो फर्स्ट अप्रैल पे ही एंट्री है, हम वापस से पास कर देते हैं। लेकिन इसमें यह है कि पहले जब हमने office chair and office table की एंट्री पास की थी तो उसमें पेमेंट वाउचर का जो वाउचर नंबर था वो शायद वन या टू ऐसा कुछ होगा, लेकिन अभी यहाँ पर इसको वाउचर नंबर सेवन मिलेगा, ठीक है। तो ये ये चीज़ें जो है चेंज हो जाती हैं। फिलहाल यहाँ पर डेबिट में आपका हो जाएगा ऑफिस चेयर। एक बार फिर से देख लेते हैं इस एंट्री में अमाउंट वगैरह क्या था। देखिए यहाँ पर एंट्री नंबर ट्वेल्व हम कर चुके हैं, अभी थर्टीन बाकी है, उसको भी करेंगे। तो यहाँ पर ऊपर चलते हैं और इसका अमाउंट देखते हैं कितना था। हाँ, ऑफिस टेबल का था पैंतीस सौ रुपये और ऑफिस चेयर का चार हज़ार रुपये, ठीक है। तो यहाँ पर ऑफिस चेयर का कितना है, चार हज़ार रुपये है और एक बार और डेबिट होगा और यहाँ पर अब की बार होगा ऑफिस टेबल, ठीक है। यहाँ पर ऑफिस टेबल पैंतीस सौ रुपये है, ठीक है। अब यहाँ पर आप सोच रहे होंगे कि इसमें तो ऑफिस टेबल पहले है, उसमें ऑफिस चेयर बाद में है, तो ये उल्टा हो गया। कोई दिक्कत नहीं, हमने अभी जस्ट पहले बताया था ऐसा हो जाता है तो कोई दिक्कत नहीं है, ठीक है। और इसको हमने एक्सेप्ट कर लिया, तो ये एंट्री वापस हमने एक बार फिर से कर दी है, क्लियर है। अब यहाँ पर हमें फाइनल लास्ट एंट्री करनी है, तो यहाँ पर हमने ये भी देख लिया कि एंट्री करते कैसे और एंट्री डिलीट कैसे करते हैं, या फिर एडिटिंग करनी है तो कैसे करेंगे, लेज़र कैसे बनाएंगे और लेज़र को हम कैसे जो है एडिट कर सकते हैं या डिलीट कर सकते हैं, सारी चीज़ें हमने देखी हैं। और जितना भी हमने आज इस वीडियो में बताया उसकी आप अच्छे से प्रैक्टिस करें, ठीक है। और जो चीज़ें नोट करने वाली हैं वो आप अपने हिसाब से उसको नोट भी कर सकते हैं, ठीक है। चलिए यहाँ पर थर्टी नंबर का क्वेश्चन करते हैं, जिसमें डेबिट में विड्रॉल है under capital account, voucher payment है चार हज़ार रुपये से बैंक है, क्लियर है। तो यहाँ पर वाउचर पेमेंट है, डेबिट में आपका विड्रॉल्स, विड्रॉल्स अंडर जाएगा, ये कैपिटल अकाउंट के अंडर किसके जाएगा, कैपिटल अकाउंट के। और ये सारी डिटेल हम इसको छोड़ देते हैं और एंटर एक्सेप्ट। और यहाँ पर कितना अमाउंट है, चार हज़ार रुपये है, तो यहाँ पर चार हज़ार रुपये। और क्रेडिट में यहाँ पर हो जाएगा H D F C bank, credit में क्या हो जाएगा, H D F C bank, यहाँ पर एक्सेप्ट कर लेते हैं। और देखिए अभी हमने एक्सेप्ट नहीं किया, एक बार कंफर्म कर लेते हैं, सही है, हाँ ठीक है। विड्रॉल चार हज़ार रुपये, H D F C bank, voucher payment, सारी चीज़ें ओके हैं। अब इसको हम एक्सेप्ट कर लेते हैं। मान लेते हैं अगर गलत हो गया तो आपको पता है पेज अप प्रेस करना, एंट्री डिलीट करनी डिलीट करो, एडिटिंग करनी एडिटिंग करो, अमाउंट चेंज करना है अमाउंट चेंज करो। और अगर लेज़र में कोई चेंजेस करने हैं तो कंट्रोल के साथ एंटर बटन दबाओ लेज़र के ऊपर और यहाँ पे आराम से चेंजेस करो, लेकिन लेज़र बस यहाँ से डिलीट नहीं होगा क्योंकि एंट्री वो एक्सेप्ट हो चुकी है। मतलब एडिट तो हम कर सकते हैं अभी भी, लेकिन डिलीट करने के लिए हमें एंट्री डिलीट करनी पड़ेगी, क्लियर है। तो यहाँ पर देखिए हमने जो है सारी एंट्री यहाँ पर जो थर्टीन एंट्री थी वो हमने पूरी कंप्लीट कर ली है। और बाकी यहाँ पर जब हम एंट्री कर देते हैं tally prime में तो यहाँ पर हमें क्या करना होता है, रिपोर्ट्स जो है वो जाननी होती हैं, यानी कि हमारा इस महीने कितना प्रॉफिट हुआ, कितना लॉस हुआ और किसको कितना देना है, किससे कितना लेना है। एंट्री हम इसीलिए तो करते हैं ताकि हमें रिपोर्ट मिल जाए टैली में, वरना एंट्री करने का क्या मतलब है। एंट्री तो हमने कर दी एक महीने की, अब एक महीने बाद अगर हमें रिपोर्ट जाननी है कि भाई हाँ ये बताओ कि एक महीने बाद कितना प्रॉफिट या कितना लॉस हुआ या किसे कितना देना है, किसका कितना बकाया है, ये सारी चीज़ें हमें जाननी है, तो उसको रिपोर्ट्स के अंतर्गत वो सारी चीज़ें आती हैं। तो ये रिपोर्ट्स का जो सेशन रहेगा वो हम अगले वीडियो में देखेंगे, यानी कि इस वीडियो में हमने सिर्फ एंट्री करना और उससे रिलेटेड चीज़ें देखी हैं। अगली वीडियो में हम रिपोर्ट कैसे टैली में देखते हैं और उसके बाद हम रिपोर्ट कॉपी पर कैसे बनाते हैं, अगर जो रिपोर्ट्स वगैरह है कॉपी पे बनानी हो, जैसे हमने क्वेश्चन को debit credit ledger under voucher copy पर सॉल्व करके आपको दिखाया है, इस तरह से रिपोर्ट भी जनरेट करना आपको हम कॉपी में बताएंगे। बाकी टैली तो खुद ही ऑटोमेटिक जनरेट करता है। तो ये सारी चीज़ें रिपोर्ट से रिलेटेड हम अगली वीडियो में देखेंगे। तो इस वीडियो में इतना ही, और अगर कोई दिक्कत है, कोई क्वेरी है तो आप कमेंट कर सकते हैं। मिलते हैं अगली वीडियो में। Okay, so thanks for watching this video.